Hello everyone, welcome to Gayatri kitchen. Christmas का त्यौहार आ गया है तो आज हम बनाएँगे ब्रेड केक। ये केक बहुत ही झटपट बन जाता है और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट के साथ। हमें इसे बेक करने की भी कोई ज़रूरत नहीं। तो आइए जानें इस सिंपल से केक को बनाने में किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। इस रेसिपी को बनाने के लिए हमने लिया है सॉफ्ट ब्रेड, जिसमें से हमने 12 पीस ब्रेड के लेकर उसके साइड के ब्राउन पार्ट को चाकू से काट के निकाल दिया है। हम केक चार लेयर का बनाएँगे, आप चाहें तो दो लेयर का भी बना सकते हैं। वैसे तो इस केक को बनाने के लिए सबसे अच्छा ब्रेड होता है सैंडविच ब्रेड, क्योंकि वो थोड़ा बड़ा भी होता है साइज़ में और सॉफ्ट भी, पर क्योंकि हमारे पास वो नहीं था तो हमने नॉर्मल ब्रेड लिया है। इसके अलावा हमें चाहिए एक पाव विप्ड क्रीम। विप्ड क्रीम आप बड़ी आसानी से किसी भी बेकरी की दुकान से ले सकते हैं ऑर्डर देकर। इसके अलावा हमें चाहिए तीन चम्मच चीनी, जिसे हमने थोड़े से पानी में डाल के घोल लिया है और इसका शुगर सिरप बना लिया है। और ये है दो से तीन चम्मच मिक्स फ्रूट जाम, जिसे हमने थोड़े से पानी में डालकर मिला लिया है। इसकी जगह पर आप फ्रूट क्रश का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वो भी अलग-अलग फ्लेवर में होते हैं, जैसे कि पाइनएप्पल हुआ या फिर मैंगो हुआ या मिक्स फ्रूट हुआ। वो हमारे पास नहीं था तो हमने ये नॉर्मल मिक्स फ्रूट जैम को थोड़े से पानी में डालकर मिला लिया है और हम इसका इस्तेमाल करेंगे। इसके अलावा कुछ चीज़ें हम डेकोरेशन में यूज़ करेंगे, तो ये है थोड़े से जेम्स, ये है चॉकलेट बॉल्स, चॉकलेट चिप्स और चॉकलेट सिरप। डेकोरेशन की कोई लिमिट नहीं है, आप अपने हिसाब से केक को डेकोरेट कर सकते हैं। तो चलिए केक बनाना शुरू करते हैं। चलिए केक बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम एक ट्रे या फिर प्लेट लेंगे जिसके ऊपर हमें केक को बनाना है और उसके ऊपर थोड़ा सा विप्ड क्रीम लगाएंगे। क्रीम को हमने ट्रे पे लगा दिया है और अब हम इसके ऊपर ब्रेड रखेंगे।
इस तरह।
ट्रे के ऊपर हमने चार पीस ऑफ ब्रेड रख दिया है और अब हम इसके ऊपर शुगर सिरप लगाएंगे। शुगर सिरप को हमें इसके ऊपर अच्छी तरीके से लगाना है कि हमारा ब्रेड थोड़ा सा गीला हो जाए।
शुगर सिरप लगाने के बाद हम इसके ऊपर विप्ड क्रीम लगाएँगे। एक स्पैचुला की हेल्प से आप इस तरीके से विप्ड क्रीम को अच्छी तरीके से ब्रेड के ऊपर लगा दें। इस तरीके से विप्ड क्रीम की मोटी लेयर हमने ब्रेड के ऊपर अच्छी तरीके से लगा दिया है। विप्ड क्रीम लगाने के बाद एक ब्रश के हेल्प से हमने जो मिक्स फ्रूट जैम का सिरप बनाया था, उसे विप्ड क्रीम के ऊपर लगाएँगे। मिक्स फ्रूट जैम लगाने के बाद इसके ऊपर हम चॉकलेट के चिप्स डालेंगे। इस तरीके से। चॉकलेट चिप्स को हमने डाल दिया है और आप देख सकते हैं कि हमने दो लेयर केक के बना दिए हैं और अब हम इसके ऊपर फिर से चार ब्रेड को रखेंगे। एक बार हम फिर से सारा प्रोसेस आपको बता देते हैं। सबसे पहले हमने चार पीस ब्रेड के रखे, उसके ऊपर हमने एक मोटा लेयर विप्ड क्रीम का लगाया, उसके ऊपर हमने जो मिक्स फ्रूट का लिक्विड बनाया था उसको लगाया। हमने मिक्स फ्रूट जैम लिया है जो बहुत ही नॉर्मली आपको मार्केट में मिल जाएगा और उसमें से थोड़ा सा पानी डाल के उसे घोल लिया है। उसको लगाने के बाद हम इसके ऊपर चॉकलेट चिप्स डालेंगे। ये भी बड़ी आसानी से किसी भी बेकरी शॉप में आपको मिल जाएगा। और अब फिर से हम इसके ऊपर चार पीस ब्रेड रखेंगे क्योंकि हम ये केक चार लेयर का बना रहे हैं। ब्रेड के पीस को रखने के बाद इसे हल्के हाथों से दबा दें और फिर से हम वही प्रोसेस स्टार्ट करेंगे शुगर सिरप को लगाने का। और हमें अच्छी क्वांटिटी में शुगर सिरप को लगाना है ताकि हमारा ब्रेड अच्छा गीला हो जाए। और शुगर सिरप हमने कैसे बनाया है, दो से तीन चम्मच शुगर को हमने थोड़े से पानी में डाल के घोल लिया है। और ये केक बहुत ही सिंपल है, बहुत ही झटपट बन जाता है घर में ईज़िली अवेलेबल चीज़ों के साथ। शुगर सिरप लगाने के बाद हम इसके ऊपर विप्ड क्रीम लगाएँगे, वो भी अच्छा थिक एक मोटी लेयर आप ब्रेड के ऊपर लगाएँ धीरे धीरे।
आप देख सकते हैं हमने केक के ऊपर अच्छा मोटा लेयर व्हिप्ड क्रीम का लगाया है। इससे हमारे केक में बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। और अब उसी तरीके से फिर से हम मिक्स फ्रूट जाम का लेयर इसके ऊपर लगाएँगे। और फिर से इसके ऊपर हम चॉकलेट चिप्स डालेंगे। चॉकलेट चिप्स को डालने के बाद फिर से हम इसके ऊपर चार पीस ब्रेड के रखेंगे। और फिर से हम सारे प्रोसेस को स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हम शुगर सिरप को लगाएँगे, फिर व्हिप्ड क्रीम, फिर फ्रूट जाम और उसके बाद चॉकलेट चिप्स। ब्रेड के सारे पीसेस को रखने के बाद अब हम बचे हुए व्हिप्ड क्रीम को अच्छी तरीके से ब्रेड के ऊपर कवर करेंगे। केक हमारा बन चुका है और अब हम इसे डेकोरेट करेंगे। और अब हम व्हिप्ड क्रीम से इसका डेकोरेशन करेंगे, क्योंकि हमारे पास पाइपिंग बैग या नोज़ल नहीं है तो हमने एक पॉलीथिन में व्हिप्ड क्रीम को डाल के आगे से कैंची से उसे काट कर इस तरीके से डिज़ाइन बना लेंगे। और अगर आपके पास नोज़ल या फिर पाइपिंग बैग हो तो उसका इस्तेमाल करें, उससे और अच्छे डिज़ाइन बन सकते हैं। और अब हम इसके ऊपर जेम्स रखेंगे, जो आपको बहुत ही आसानी से मार्केट में मिल जाएगा। और अब हम चॉकलेट चिप्स को केक के ऊपर इस तरीके से स्प्रिंकल करेंगे। केक हमारा बन चुका है और अब हम इसे काटेंगे। और आप देख सकते हैं कि हमारा केक अंदर से कितना अच्छा बना है। ब्रेड केक बनके तैयार है। इस रेसिपी को बनाने में हमें सिर्फ 10 मिनट का समय लगा। आप इसे क्रिसमस में बनाएँ और सबके साथ एंजॉय करें। तो अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और आखिरी में नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर क्लिक करें ताकि आप हमारी आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना करें। Thank you.